नमस्कार, आईएसडी न्यूज बुलेटिन में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ मिंटू झा। तो बात करेंगे कुछ प्रमुख खबरों को लेकर, जिसमें पहली खबर असम से है। योगी की तर्ज पर असम में क्यों चल रहा है हेमंत का बुलडोजर? जी हां, उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ बुलडोजर को लेकर अक्सर चर्चा में रहते हैं। यूपी में उपद्रवियों, दंगाइयों, माफियाओं और अपराधियों के अवैध ठिकानों को बुलडोजर से गिराया जा रहा है। योगी की इस कार्रवाई की तर्ज पर अब असम सरकार ने भी काम करना शुरू कर दिया है। बीते दिनों असम के सीएम hemant vishwa sharma ने अपराधियों से निपटने के लिए बुलडोजर का इस्तेमाल किया है। पुलिस थाने में आग लगाने वाले दंगाइयों के घर बुलडोजर चलवाना हो या अवैध मदरसों को गिराना, लगातार hemant vishwa sharma एक्शन में है। बुधवार को असम में एक और मदरसे को गिराया गया। बीते दो महीनों के अंदर यह तीसरा मदरसा है जिसे हेमंत सरकार ने बुलडोजर से ढहा दिया। असम में अधिकारियों ने बुधवार को बोंगाई गांव जिले में एक मदरसे को गिराया। यह वह मदरसा है जिसके परिसर में आतंकी गतिविधियों को अंजाम देने का आरोप लगा है। जोगी घोपा थाने के अंतर्गत आने वाले कबाई तारी भाग आईवी गांव में स्थित मरकजुल मारिफ क्वारियाना मदरसा को गिराने के लिए कई बुलडोजर पहुंचे थे। बोंगाई गांव जिला प्रशासन ने इलाके में सबसे पहले भारी फोर्स तैनात की, उसके बाद मदरसे को बुलडोजरों से गिराया गया। हाल ही में असम पुलिस ने मदरसों के इमाम और शिक्षकों को गिरफ्तार किया था। इस कार्रवाई में कुल सैंतीस लोग गिरफ्तार हुए थे, जिनके ऊपर मदरसों की आड़ में आतंकी गतिविधियां संचालित करने का आरोप लगा था। ये सभी आतंकी अलकायदा इन इंडियन सब कॉन्टिनेंट और अंसारुल्लाह बांग्ला टीम से जुड़े थे। ऐसी खबरें थी कि आतंकवादी धार्मिक शिक्षकों के वेश में राज्य में घुस आए थे और चुपचाप अपनी विध्वंसक और राज्य विरोधी गतिविधियों को आगे बढ़ा रहे थे। इसके बाद जांच एजेंसियां और पुलिस एक्शन में आई थी। मदरसे को गिराने से पहले मंगलवार को दो सौ चौबीस छात्रों को दो मंजिले मदरसे से बाहर निकाला गया। इसके अलावा सहायक कर्मचारी और टीचर को भी बाहर किया गया। उसके बाद यहां बुलडोजर चला। तीस अगस्त को गोलपारा जिला पुलिस ने एक तलाशी अभियान चलाया और कई महत्वपूर्ण दस्तावेज जब्त किए। इस कार्रवाई के दौरान बंगाली भाषा में आतंकी संगठन अंसारुल्लाह बांग्ला टीम का एक पत्र और एक लोगो मिला। इस संगठन के ए क्यू I S से जुड़े होने का संदेह है। बोंगाई गांव जिले के पुलिस अधीक्षक के अनुसार जिला प्रशासन ने तीस अगस्त को जारी अपने आदेश में कहा था कि मदरसा संरचनात्मक रूप से कमजोर और मानव निवास के लिए असुरक्षित है, क्योंकि मदरसा भवनों का निर्माण ए पी डब्ल्यू डी विनिर्देशों आईएएस मानदंडों के अनुसार नहीं किया गया। गोलपारा जिला पुलिस ने मदरसे में आतंकी संगठन al Qaeda in Indian subcontinent ABT से जुड़े एक गिरफ्तार व्यक्ति के साथ तलाशी अभियान भी चलाया था। 30 अगस्त को राज्य सरकार ने इसी तरह के आरोपों पर बरपेटा जिले के ढकलीपाड़ा इलाके में एक और मदरसा शेखुल हिंद महमूदुल हसन जमीउल हुड्डा इस्लामिक एकेडमी को ध्वस्त कर दिया था। यह इस्लामी संस्थान सरकारी जमीन पर बना था। पुलिस के मुताबिक यह संस्था राष्ट्र विरोधी गतिविधियों, जिहादी संगठनों में शामिल रही है। मदरसों की जितनी भी संपत्ति है उनका सत्यापन किया गया। ढकलीपारा का मदरसा सरकारी जमीन पर बनाया गया। इसे किसने बनवाया और इतनी बड़ी इमारत बनाने के लिए रकम कहां से आई, यह स्पष्ट नहीं हो सका है। मुख्यमंत्री hemant vishwa sharma ने कहा है कि मदरसा प्रबंधन संस्था नहीं चला रहा, बल्कि एक आतंकवादी केंद्र चला रहा है। शर्मा ने कहा कि तीसरा मदरसा गिराया गया है क्योंकि ये मदरसे शिक्षा संस्थान नहीं बल्कि आतंकवादियों का केंद्र थे। यहाँ पर कट्टरवाद और आतंकवाद पढ़ाया जा रहा था। इस महीने की शुरुआत में राज्य के मोरी गांव जिले के मोइराबारी इलाके में जमीउल हुड्डा मदरसा को गिराया गया था। हाल ही में मुख्यमंत्री शर्मा ने बताया था कि छह बांग्लादेशी नागरिक जो अंसारुल्लाह बांग्ला टीम अलकायदा भारतीय उपमहाद्वीप के सदस्य हैं, उन्होंने 2016-17 में असम में एंट्री ली थी। असम पुलिस ने उनमें से एक को गिरफ्तार किया है, अभी भी पांच फरार है। बेहतर निगरानी के लिए अब राज्य में आने वाले इस्लामी शिक्षकों पर कड़ी निगरानी रखी जानी जरूरी कर दी गई है। इसके अलावा राज्य एक पोर्टल विकसित कर रहा है जहां उनका विवरण दर्ज किया जाएगा। सरकार ने मानक संचालन प्रक्रियाएं निर्धारित की है। स्थानीय लोगों को कहा गया है कि अगर उन्हें पता चलता है कि कोई धार्मिक शिक्षक इमाम आया है तो उन्हें इसकी सूचना देनी चाहिए। सीएम ने बताया कि असम में आने वाले इमाम का पुलिस सत्यापन होगा, फिर वह मदरसों में अपनी धार्मिक शिक्षा दे सकता है। उन्होंने कहा कि असम के मुसलमान इस प्रक्रिया में सरकार का सहयोग कर रहे हैं। असम में वर्तमान में कोई सरकारी मदरसा नहीं है क्योंकि उन्हें हाल ही में नियमित स्कूलों में बदल दिया गया। हालांकि व्यक्तिगत या निजी तौर पर संचालित मदरसे ही असम में चल रहे हैं। योगी ने यूपी में मुख्यमंत्री के तौर पर अपने पहले कार्यकाल में अपराधियों के घर पर बुलडोजर चलवाए थे, लेकिन तब इसका उतना जिक्र नहीं हुआ। तब आलोचना हुई थी। विधानसभा चुनाव प्रचार के दौरान समाजवादी पार्टी के नेता अखिलेश यादव ने योगी पर तंज करते हुए उन्हें bulldozer baba भी कहा, लेकिन फिर यह bulldozer baba ही बीजेपी के प्रचार का केंद्र बिंदु बन गया। अब दूसरे राज्य भी इस बुलडोजर मॉडल को अपना रहे हैं। अगली खबर उत्तर प्रदेश से है। उत्तर प्रदेश में अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी की 18 जातियों को एससी यानी अनुसूचित वर्ग के कैटेगरी में शामिल करने के मामले में इलाहाबाद हाईकोर्ट ने बड़ा फैसला सुनाया है। कोर्ट ने मामले में जारी यूपी सरकार के सभी नोटिफिकेशन को रद्द कर दिया। आपको बता दें कि अखिलेश यादव और योगी सरकार ने अपने कार्यकाल में दो दो नोटिफिकेशन जारी कर यूपी में ओबीसी की 18 जातियों को अनुसूचित वर्ग में शामिल करने का फरमान जारी किया था। चीफ जस्टिस राजेश बिंदल और जस्टिस जे जे मुनीर की डिवीजन बेंच ने सभी नोटिफिकेशन रद्द कर दिए हैं। कोर्ट ने इन सभी नोटिफिकेशन के अमल होने के पहले से ही रोक लगा रखी थी। गोरखपुर की संस्था डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ग्रंथालय एवं जन कल्याण समिति ने दाखिल की थी दो जनहित याचिकाएं। संविधान में केंद्र व राज्य सरकारों को ऐसा फैसला लेने का कोई संवैधानिक अधिकार न होने के आधार पर हाईकोर्ट ने नोटिफिकेशन रद्द कर दिए। अदालत ने अपने फैसले में सरकार के कामकाज को लेकर तल्ख टिप्पणी भी की है। संविधान के अनुच्छेद 341 के तहत अनुसूचित वर्ग की सूची में बदलाव का अधिकार सिर्फ और सिर्फ देश की संसद को है। कोर्ट ने कहा कि केंद्र व राज्य सरकारों को इस सूची में बदलाव का कोई अधिकार संविधान ने नहीं दिया है। संवैधानिक अधिकार नहीं होने के बावजूद यूपी में सियासी फायदे के लिए बार बार अनुसूचित जातियों की सूची में फेरबदल किया जा रहा था। यूपी सरकार ने आज हाईकोर्ट में खुद हलफनामा दाखिल कर यह कहा है, उसके पास इस नोटिफिकेशन को जारी रखने का कोई संवैधानिक अधिकार नहीं है। एडवोकेट जनरल अजय मिश्रा की तरफ से पेश की गई इस दलील के आधार पर हाईकोर्ट ने याचिकाओं को मंजूर किया। हाईकोर्ट ने याचिका में जो प्रमुख मांग की गई थी उसे मंजूर करते हुए सारी नोटिफिकेशन रद्द कर दिए। दरअसल अखिलेश यादव सरकार ने 21 और 22 दिसंबर 2016 को यूपी में विधानसभा के चुनाव से ठीक पहले दो नोटिफिकेशन जारी कर ओबीसी की 18 जातियों को अनुसूचित जाति की सूची में शिफ्ट करने का आदेश जारी किया था। कुछ ही दिनों बाद इलाहाबाद हाईकोर्ट ने इन दोनों नोटिफिकेशन से अमल होने पर रोक लगा दी थी, जिसके बाद योगी सरकार ने भी ओबीसी की डेढ़ दर्जन जातियों को एससी की सूची में शामिल करने का आदेश जारी किया था। योगी सरकार का यह आदेश भी हाईकोर्ट से स्टे हो गया था। इससे पहले साल 2005 में तत्कालीन मुलायम सिंह यादव सरकार ने भी डेढ़ दर्जन जातियों को एससी की सूची में शामिल करने का फैसला किया था। हाईकोर्ट ने उस फैसले पर भी रोक लगा दी थी। बाद में यूपी सरकार ने उस फैसले को वापस ले लिया था। ओबीसी की जातियों का वोट बैंक हासिल करने के लिए यूपी में संवैधानिक अधिकार न होने के बावजूद राज्य सरकार लगातार इस तरह के फैसले ले रही थी। यूपी सरकार की ओर से पाँच साल बाद भी काउंटर एफिडेविट नहीं दाखिल किया गया था। हाईकोर्ट ने इस बारे में नोटिफिकेशन जारी करने वाले प्रमुख सचिव से व्यक्तिगत हलफनामा भी मांगा था। ओबीसी की वह जातियां जिन्हें एससी में शामिल करने का नोटिफिकेशन जारी हुआ था, उसमें मझवार, कहार, कश्यप, केवट, मलाह, निषाद, कुम्हार, प्रजापति, धीवर, बिंद, भर, राजभर, धीमान, बाथम, तुरहा, गोड़िया, मांझी और मछुआ शामिल हैं। अगली खबर बिहार से है। आज तेलंगाना के सीएम बिहार पहुंचे और बिहार में nitish kumar से मुलाकात की। मुस्कुराते हुए मुलाकात, हाथ जोड़कर अभिवादन, लाल गुलाब से स्वागत। बिहार से आई तस्वीरें मिशन 2024 की तैयारी का संकेत है। तेलंगाना के सीएम के चंद्रशेखर राव और बिहार के cm nitish kumar के बीच आज हुई मुलाकात के बड़े सियासी मायने लगाए जा रहे हैं। दोनों नेता पीएम नरेंद्र मोदी के धुर विरोधी हैं। ऐसे में टोपी पहन नीतीश से मिलने पहुंचे राव के तर्कस में कौन सी तीर है, ये तो आने वाले वक्त में पता चलेगा। पर बड़ा सवाल है कि विपक्ष का पीएम कैंडिडेट की टोपी किस नेता के सिर सजेगी। दरअसल मिशन 2024 की लड़ाई के लिए राजाओं को अपने अपने पाले में करने के लिए बिसात बिछाई जा रही है। हर मोहरे के लिए दांव चला जा रहा है। पीएम नरेंद्र मोदी के खिलाफ विपक्षी मोर्चे की धुरी कौन होगा, इस पर अभी पिक्चर तो साफ नहीं हो पाई है, लेकिन अस्त्र शस्त्र को धार दिया जा रहा है। ऐसा लग रहा है कि विपक्षी की धुरी बिहार बन गया है। nitish kumar का एनडीए का साथ छोड़ने के बाद से ही विपक्षी खेमा उत्साहित है। हर कोई मोदी को चुनौती देने के लिए तत्पर दिख रहा है। अभी तक विपक्ष की तरफ से पीएम कैंडिडेट पर सहमति तो नहीं बन पाई है, लेकिन दाव पेच जारी है। इस बीच तेलंगाना के सीएम के चंद्रशेखर राव आज बिहार के cm nitish kumar से मिलने पहुंचे। सफेद शर्ट पैंट में टोपी लगाकर नीतीश से मिलकर राव ने 2024 के लिए पासा फेंट लिया है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि विपक्ष में पीएम के लिए राजामंदी किस पर बनेगी। कुछ समय पहले तक पीएम मोदी के खिलाफ पश्चिम बंगाल की सीएम mamata banerjee के खिलाफ मोर्चा खोल रखा था, लेकिन पिछले कुछ समय से mamata banerjee ने चुप्पी साध रखी है। इस बीच नीतीश के रूप में विपक्ष को एक नया साथी मिल गया है। नीतीश ने पीएम मोदी के खिलाफ उनके सीएम कार्यकाल के दौरान से ही अलग-अलग समय पर मोर्चा खोले रखा है। पर फिर बात वहीं आकर टिक रही है, क्या विपक्षी दल नीतीश के नाम पर सहमत होंगे? तो आइए कुछ बयानों के जरिए समझने की कोशिश करते हैं कि पीएम मोदी के खिलाफ विपक्ष की तैयारी कैसी है। देश के सबसे बड़े राज्य यूपी में लोकसभा की 80 सीटें हैं। वैसे कहा भी जाता है कि दिल्ली की गद्दी का रास्ता लखनऊ से होकर गुजरता है। ऐसे में अखिलेश ने कुछ दिन पहले साफ कर दिया था कि समाजवादी पार्टी यूपी में बीजेपी के खिलाफ एक मजबूत विकल्प के रूप में खड़ी होगी। रही बात पीएम पद की, तो इस पर अखिलेश ने चुप्पी साध ली थी। राष्ट्रीय स्तर पर उन्होंने रणनीति तैयार करने वाले तीन नेताओं पर सारा दारोमदार छोड़ दिया है। ये तीन नेता है एनसीपी प्रमुख शरद पवार, तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव, पश्चिम बंगाल की सीएम mamata banerjee. एसपी अध्यक्ष ने राष्ट्रपति चुनाव में भी तृणमूल congress प्रमुख के निर्णय के साथ खड़ा होकर साफ कर दिया है कि mamata banerjee के फैसलों को वो मानेंगे। वहीं महाराष्ट्र के कद्दावर नेता शरद पवार ने हालांकि पीएम पद की रेस से खुद को दूर रखने की बात कही है, लेकिन उनकी महत्वाकांक्षा अगर अचानक जाग गई तो क्या? कुछ दिन पहले पवार ने कहा था कि वह पीएम पद की रेस में नहीं है, लेकिन पीएम मोदी के खिलाफ देश में विपक्षी दलों को एक साथ लाने की कोशिश करेंगे। शरद पवार ने खुले तौर पर अपनी उम्र का हवाला देते हुए कहा है कि देश में सत्ता की कोई जिम्मेदारी आगे वे स्वीकार नहीं करेंगे और उनकी इस तरह की कोई इच्छा नहीं है। लेकिन एक सच ये भी है कि अगर कहीं कोई विवाद हुआ तो विपक्षी दल पवार के साथ हो सकते हैं। इस बीच विपक्ष की तरफ से mamata banerjee भी पीएम मोदी से मोर्चा लेने में आगे रही है। कुछ दिन पहले उन्होंने बीजेपी को देश से उखाड़ फेंकने की घोषणा की। ममता ने कहा है कि 2024 में बीजेपी को केंद्र की सत्ता से बेदखल करना उनकी आखिरी लड़ाई होगी। ममता ने उन्नीस सौ चौरासी में 400 से अधिक सीट जीतने के बावजूद उन्नीस सौ नवासी में पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी के चुनाव हारने का जिक्र करते हुए कहा है कि हर किसी को हार का सामना करना पड़ता है। बंगाल में लोकसभा की बयालीस सीटें हैं। ममता की नज़र राज्य में ज़्यादा से ज़्यादा सीटें जीतकर मजबूत कैंडिडेट के तौर पर उभरना है। वैसे भी उनकी आखिरी लड़ाई वाले बयान का बड़ा मतलब निकाला जा रहा है। इसके अलावा केसीआर की पार्टी तेलंगाना में करीब दो दशक से सत्ता में है। यहाँ लोकसभा की सत्रह सीटें हैं। अब सवाल उठता है कि क्या राव की विपक्षी कैंडिडेट बनने की महत्वाकांक्षा सफल होगी? इस सवाल का जवाब तो भविष्य के गर्भ में छिपा है, लेकिन वो दांव जरूर चल रहे हैं। नीतीश और राव की मुलाकात को भी 2024 से जोड़कर देखा जा रहा है। विपक्ष में नीतीश के नाम पर कितनी बात आगे बढ़ेगी ये तो वक्त बताएगा, लेकिन इतना जरूर है कि वो एक मजबूत कैंडिडेट हो सकते हैं। पर बात वही है कि इस रेस में कई उम्मीदवार हैं, कुछ सामने है तो कुछ ने खुलकर कुछ नहीं कहा। कहा तो नीतीश ने भी खुलकर कुछ नहीं है, लेकिन वो तैयारी जरूर शुरू कर चुके हैं। ऐसे में बड़ा सवाल ये है कि पीएम कैंडिडेट वाली टोपी किसके सिर सजेगी। अगली खबर congress से जुड़ी है। ghulam nabi azad के congress छोड़ने के बाद उनके समर्थन में पार्टी से निकलने वाले लोगों का सिलसिला लगातार जारी है। मंगलवार को ghulam nabi azad के समर्थन में पैंसठ नेताओं ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया था। इसके बाद अब बुधवार को भी बयालीस नेताओं ने पार्टी छोड़ दी। इन सभी नेताओं का कहना है कि वह ghulam nabi azad की नई बनने वाली पार्टी में शामिल होंगे। इस तरह ghulam nabi azad के समर्थन में अब तक पार्टी के सौ से ज़्यादा नेता इस्तीफा दे चुके हैं। इन नेताओं में पूर्व डिप्टी सीएम ताराचंद भी शामिल है। इस बीच ghulam nabi azad ने अपनी पार्टी बनाने की कोशिशें तेज कर दी है। वह चार सितंबर को जम्मू में एक रैली को संबोधित करने वाले हैं। congress छोड़ने के बाद यह उनका पहला सार्वजनिक कार्यक्रम होगा। माना जा रहा है कि इस रैली के दौरान वह अपनी पार्टी का ऐलान कर सकते हैं। अहम बात यह है कि चार सितंबर को ही दिल्ली में राहुल गांधी महंगाई पर हल्ला बोल रैली को संबोधित करने वाले हैं। साफ है कि ghulam nabi azad के कार्यक्रम के चलते congress का यह विरोध प्रदर्शन प्रभावित होगा। ghulam nabi azad ने इस्तीफे के बाद कहा था कि यह तो अभी शुरुआत है। इसका मतलब यह निकाला जा रहा है कि आने वाले दिनों में उनकी ओर से congress पर हमलों में बढ़ोतरी हो सकता है। जम्मू कश्मीर में अगले साल चुनाव होने के कयास लग रहे हैं और ghulam nabi azad के समर्थकों का कहना है कि उनकी पार्टी सभी नब्बे सीटों पर उतरने वाली है। जम्मू के सैनिक फॉर्म्स में ghulam nabi azad की रैली होने जा रही है और उससे पहले जिस तरह कांग्रेसियों के इस्तीफे हो रहे हैं, उससे पार्टी के लिए केंद्र शासित प्रदेश में अपना आधार बचाने की चुनौती है। बता दें कि ghulam nabi azad ने राहुल गांधी पर तीखे हमले बोलते हुए पार्टी से इस्तीफा दिया था। ghulam nabi azad ने कहा था कि राहुल गांधी के सियासत में आते ही congress का पूरा सिस्टम ध्वस्त हो गया था। ghulam nabi azad की बगावत आने वाले दिनों में जम्मू कश्मीर से बाहर भी पार्टी को टेंशन दे सकती है। मंगलवार को भूपिंदर सिंह हुड्डा और आनंद शर्मा जैसे दिग्गज कांग्रेसियों ने दिल्ली में आजाद से मुलाकात की थी। ऐसे में कयास लग रहे हैं कि ये नेता भी आने वाले दिनों में congress को कुछ झटके दे सकते हैं। बता दें कि आनंद शर्मा ने हिमाचल प्रदेश कैंपेन कमेटी के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया था। उन्होंने कहा था कि राज्य में चुनावी तैयारियों को लेकर उनसे कोई बात ही नहीं की गई थी। बिना किसी चर्चा के ही उन्हें यह जिम्मा दे दिया गया था। अगली खबर चिनूक हेलीकॉप्टर से जुड़ी है। दरअसल अमेरिकी सेना ने अपने सारे चिनूक हेलीकॉप्टरों की उड़ानों पर पाबंदी लगा दी है। इनके इंजन में आग लगने के अंदेशे को देखते हुए यह फैसला किया गया है। इधर भारत में इन सी एच सैंतालीस हेलीकॉप्टरों का वायुसेना अब भी इस्तेमाल कर रही है। अमेरिका में पाबंदी को लेकर वायुसेना ने विस्तृत रिपोर्ट मांगी है। अमेरिकी वायुसेना के फैसले के बाद भारतीय अधिकारियों ने कहा है कि मामले की पड़ताल की जा रही है। अमेरिकी सेना के आदेश की जानकारी वॉल स्ट्रीट जर्नल ने अधिकारियों के हवाले से दी है। रिपोर्ट के अनुसार अमेरिकी सेना की मटेरियल कमांड ने 70 से अधिक हेलीकॉप्टरों का निरीक्षण करते हुए इसके बेड़े की उड़ानें रोकने का फैसला किया। सेना के अधिकारियों ने कहा कि इन हेलीकॉप्टरों की इंजन में आग लगने के बारे में पता चला है। हालांकि इन घटनाओं में कोई घायल नहीं हुआ और न ही किसी की मौत हुई। ये हेलीकॉप्टर आमतौर पर सैन्य साजो सामान की ढुलाई व राहत व बचाव कार्यों में इस्तेमाल किए जाते हैं। चिनूक हेलीकॉप्टरों की ग्राउंडिंग अमेरिकी सैनिकों के लिए परिवहन संबंधी चुनौतियां पैदा कर सकती है। हालांकि यह इस बात पर निर्भर करता है कि उड़ानें रोकने का आदेश कितने समय तक लागू रहता है। वॉल स्ट्रीट जर्नल ने सूत्रों का हवाला देते हुए कहा कि ग्राउंडिंग का आदेश लागू हो गया है। अमेरिकी अधिकारियों ने कहा कि अमेरिकी सेना के बेड़े में लगभग 400 हेलीकॉप्टर है। अमेरिकी सेना के एक प्रवक्ता ने कहा कि सैनिकों की सुरक्षा सर्वोच्च प्राथमिकता है। हम यह सुनिश्चित करेंगे कि हमारे विमान या हेलीकॉप्टर सुरक्षित और उड़ने लायक बने रहे। चिनूक सेना के लिए जबरदस्त उपयोगी हेलीकॉप्टर है। इसका उपयोग नियमित और विशेष मौकों पर सेना द्वारा किया जाता है। यह चार दर्जन से ज़्यादा सैनिकों या कार्गो ले जा सकता है। बीते छह दशकों से यह सेना का बड़ा मददगार बना हुआ है। इसका निर्माण एरोस्पेस कंपनी बोइंग ने किया है। आज के बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। तो मिलते हैं कल रात नौ बजे फिर नए बुलेटिन के साथ। तब तक के लिए हमें दीजिए अनुमति। धन्यवाद। शुभ रात्रि।